roti churma या roti churi, जिसे बचपन में हम सभी बड़े चाव से खाते थे, ये होती इतनी टेस्टी है, टेस्टी के साथ साथ ये हेल्दी भी होती है। अगर आप सफ़र में जा रहे हैं तो roti churma के लड्डू बनाकर सफ़र में ले जा सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होती। तो चलिए बनाते हैं roti churma. Roti churma बनाने के लिए सबसे पहले हम रोटी या परांठा बना लेंगे। अगर आपके पास पहले की कोई रोटी या परांठा पड़ा हो तो आप उससे भी roti churma बना सकते हैं। परांठा बनाने के लिए मैंने नॉर्मल गेहूं का आटा लिया है। परांठा आप किसी तरीके का बना सकते हैं, तिकोना, लच्छा या चौरस। मैं चौरस आकार का परांठा बना रही हूँ। परांठे को घी लगाकर अच्छे से सेक लेंगे। मैंने इस तरह से दो परांठे तैयार कर लिए हैं। अब इन परांठों से churma बना लेते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल लिया है। अब इन परांठों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे, जिससे churma बनाने में आसानी रहती है। मैंने परांठों को छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसमें four table spoon शक्कर डाल देंगे। आप चाहें तो देसी खांड या गुड़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर भी डाल सकते हैं। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो एक टेबलस्पून शक्कर और डाल सकते हैं। चूरमे में खुशबू लाने के इसमें वन फोर टेबल स्पून छोटी इलायची का पाउडर डाल देंगे। One table spoon desiccated coconut डाल देंगे। आप चाहे तो सूखे नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल, थोड़ी सी बारीक कटे Dry fruit डाल देंगे, थोड़ी सी Rose petals डाल देंगे। रोटी का churma बनाने के लिए अब इसमें तीन से चार टेबलस्पून घी के डाल देंगे। घी आप चूरमे में पिघला कर ही डालें, इससे churma आसानी से बनता है। अब इन सबको हाथों की मदद से मसल मसल कर मिक्स कर लेंगे। जितना आप अच्छे से मसलेंगे उतने ही अच्छे से churma बनेगा। हमारा churma बनकर तैयार है। मैंने इसे सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अगर आप सुबह नाश्ते में एक बाउल roti churma के खा लेते हैं तो इससे आपको पूरे दिन एनर्जी बनी रहती है और शरीर में ताकत भी बनी रहती है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसकी एक एक बाइट कितनी बढ़िया बनी है। तो आप भी अपने बच्चों को पिज़्ज़ा बर्गर की जगह ये टेस्टी हेल्दी roti churma बनाकर खिलाएं। इससे उनमें दिन भर एनर्जी बनी रहेगी। Thanks for watching.